मैं डाक्टर आर्पी सिंग होमेपेटी चुके सक आपको आपने यूट्यूब चैनल पर सखरोता हूँ एदि आपको किसी भी रोग से सम्मदित कोई शमस्या हो तो मेरा वीडियो देखें मैंने अब तक लगभग सभी रोगों के लक्षान अन्रूप अफचार वाली वीडियो बना रखी है एदि आपको प्रामवर्स लेना हो तो मेरे क्लिनिक पर आए मैं आपको होमेपैती की दवा इस्पार्टियम इसकोपेरियम के सिम्टम्स और यूजिज बताने जा रहा हूँ इस्पार्टीन सलफेट हिर्दय की सक्ति को बढ़ाती है इसकी गती को कम करती है और रक्चाप गटाती है वह वेरेट्रम और डिजिटेलिस के उत्पन की हुए अच्छे प्रभाव को जारी रखती है इस्पार्टीन सलफेट ने ब्रूम का छारोट सत्त सित्ध करने वाले ब्यक्तियों के हिर्दय के फैलने और सिकूर्णे की क्रिया को कम कर दिया था इस फाई मो ग्रावंस से यह भी इसपष्ट होता है कि रक्चाप भी कम हो गया था यह रक्चाप और नाडी की गती को इसलिए कम करती है क्योंकि इसका बिस फुस फुस पकाशी अशनायू को सकती देने के साथ हिर्दय पेशियों पर अपना प्रभाव डालकर हिर्दय गती को मंद कर देती है ये हिर्दय की संकोचन क्रिया मंद कर देती है ये हिर्दय की संकोचन क्रिया को कमजोर कर देती है मुत्र की मात्रा बढ़ जाती है इसलिए इस ओस्ती में मुत्र बृद्धी के गुण है अता या सोत रोग में लाबदायक है सांडलाल, मुत्र, सांस, क्रिया, कठीन, इन्फलेंजा और दूसरे संक्रमक रोगों को बाद में क्रमभष्ट कर हिर्दैगती को ठीक करती है इस दवा की मात्रा एक से तीन भी चाहिए प्रिया के लिए इस थूल मात्रा में प्रियोक की जाती है मारिफिया की आदत को रोकने के बाद रिदैगती को सक्तिवान रखने के लिए यह 1 इस्टू 10 से 1 इस्टू 4 ग्रेन इंजेक्शन द्वारा अती लाब दायक है तंबाकू से आए उपद्रव, हिरदैसूल, क्रमब्रष्ट, क्रिया में भी यह लाब दायक है इस दवा की मात्रा 1 से 3 भी चून सरवादिक प्रियोग में लाई जाती है धन्यवाद